नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका CHAUHAN ACADEMY में। देखिए, हमारे प्रयास जो हैं लगातार चलते रहने चाहिए और उसी बीच में मैं आपको कुछ चीज़ें बता देना चाह रहा हूँ। देखिए आप सब लोग, यह लोक शिक्षण संचना जो है संचालनालय है मध्य प्रदेश, गौतम बुद्ध गौतम नगर भोपाल की बात करते हैं। इसमें आप पाते हैं कुछ चीज़ें, जैसे देखिएगा समस्त संभागीय संयुक्त संचालक लोक शिक्षण मध्य प्रदेश के बाद सीधी भर्ती से भरे जाने वाले रिक्त पदों की प्रवर्गवार जानकारी मांगी गई है और इसको कहा गया कि भाई जितना जल्द जल्द दीजिए आप, ठीक है। और ये जो था, ये दिनांक कब का था हमारा, आप सोचिए जो पत्र आया था 2019 का, अब उन पे भर्ती शुरू होनी शुरू हो गई है, ये 18/5/2020 का है। इस पे क्या कहा गया है कि भाई संदर्भ क्या था, पहले से जो भर्तियां रह गई थी अब शुरुआत धीरे धीरे लगभग हो चुकी है और इसके लिए अलग-अलग जगहों से भर्तियों के लिए मांगा जाना कि रिक्त पद कितने हैं। तो ये विषयांकित संदर्भित पत्र का अवलोकन न करें। प्रदेश में विभिन्न जिलों के कार्यालयों, विद्यालयों एवं संभागीय कार्यालयों में लिपिक वर्गीय जो सहायक ग्रेड 3 है एवं भृत्य संवर्ग जो भृत्य जो है चतुर्थ वर्ग सीधी भर्ती भरे जाने के लिए रिक्त पदों का जानकारी मांगी गई है। और कुछ संभाग से जानकारी प्राप्त नहीं हुई थी, इसलिए वहाँ के निर्देशित किया गया है कि आप जानकारी दीजिए ताकि इसके लिए हम भर्ती आगे निकाल सकें। उक्त जानकारी 3 दिवस में संचालनालय को अनिवार्य रूप से उपलब्ध कराएं। साथ ही यह भी सुनिश्चित करें कि निर्धारित प्रपत्र में विकलांग निःशक्तजन पदोन्नति भरे जाने वाले रिक्त पदों की जानकारी नहीं दी जाना, समय से विशेष का ध्यान रखें। तो ये भी एक चीज़ है। अब हमारे लिए महत्वपूर्ण क्या जानना है कि अब हमारी जो वैकेंसी है पुलिस की और, और भी जो वैकेंसी हैं उनके लिए सरकार पे लगातार चीज़ें पहुंचती रहनी चाहिए। और मैं आपसे क्या रिक्वेस्ट करता हूं यार, मैं मेरे समझ में नहीं आता, अगर आपसे मैं कहता हूं आपके अपने लिए हक के बारे में बोलता हूं, मुझे कौन सा आ, मतलब इससे कौन सा मेरे को बेनिफिट हो रहा है ये बता दो मुझे। जब पूरे मध्य प्रदेश में 1 लाख कोचिंग सेंटर है फिर भी चीज़ों को नहीं उठा रहे हैं लोग, कुछ तो आप लोग भी इनिशिएट लीजिए। मेरे कोचिंग में अगर मैं कुछ चीज़ कह रहा हूँ तो आप सबके भले के लिए कह रहा हूँ। 1 लाख कोचिंग संस्थानों हैं लगभग, ठीक है, मैं मानता हूँ चलो 50,000 कोचिंग छोटे बड़े लेकर के इंदौर सबसे लेकर के साथ छोटे बड़े कोचिंग 50,000 कोचिंग मान लो। अब 50,000 कोचिंग में 50,000 शिक्षक, दूसरे शिक्षक सहायक शिक्षक होंगे, टाइपिस्ट होंगे, आसपास के लोगों, कितने लोगों का रोजगार उसमें अटका हुआ है। थोड़ा विराट मन करके सोचिए। लोगों को लग रहा है कि मैं इस काल में सरकार चाह रही है कि लोगों का रोजगार बढ़े, ठीक है, मैं कौन सा गलत चाह रहा हूँ, रोजगार भी मैं भी तो बढ़ाना चाह रहा हूँ, रोजगार क्यों नहीं बढ़ाना चाह रहा हूँ रोजगार? अगर 50,000 कोचिंग है तो 50,000 में एक एवरेज कोचिंग अगर 5 लोग है भी अगर काम करते हैं तो 50 का मल्टीप्लाई कितना होगा, मल्टीप्लाई कर लो, आपको दो ढाई लाख रुपया, आपको 2 लाख से ज़्यादा आपके कर्मचारी लोग हो गए। आपने एक झटके में इतने लोगों का भी रोज़गार ख़त्म है। जब आप वैकेंसी जारी करेंगे पुलिस की, पटवारी के अंदर वैकेंसी है तो तुरंत ये सब एक्टिव होंगे। इसके अलावा कितने सारे लोगों की जो बच्चे तैयारी करना शुरू कर देंगे। इसके अलावा जितने भी कोचिंग में आप पढ़ा रहे हैं, जितने भी कोचिंग सेंटर वालों से मेरा यही अनुरोध है कि मैं आप सबके लिए भी कह रहा हूँ ये बात कि आप जब घर में ही बैठे बैठे हो, जब फालतू वीडियो चला रहे हो तो एक, एक, एक टिक करने में, एक ट्वीट करने में क्या दिक्कत जाती है।
नहीं बनता ट्वीट करना तो मैं अभी बता दे रहा हूँ ट्वीट कैसे करते हैं। तो ये इससे कितने लोगों का रोज़गार जुड़ा हुआ है। सरकार ये तो चाहती है लोगों की अब कोरोना के बाद रोज़गार बढ़े, तो रोज़गार ऐसे तो बढ़ेगा, और कैसे बढ़ेगा रोज़गार? कि मैं ये कह रहा हूँ कि बस वैकेंसी, अरे वैकेंसी की नोटिफिकेशन दो, एग्जाम जब होगा तब देखा जाएगा। इस बीच कम से कम नहीं तो लाखों लोगों की जो आजीविका के जो है, जो शिक्षक जो है, उन सबकी आजीविका जो खतरे में है, वो आजीविका थोड़ा शुरू हो जाएगी। ये भी तो सोचिए ना। मैं आप सबके भले के लिए कह रहा हूँ। सभी यूट्यूब वाले सभी लोग ये सोच रहे हैं कि यार दिनेश चौहान ही क्यों ऐसा कह रहा है। अरे दिनेश चौहान जानता है कि मध्य प्रदेश में कोई और बड़ी इंडस्ट्री तो है नहीं ना, नहीं आपके बाप दादाओं ने कोई बड़ी बड़ी इंडस्ट्री खोल दी है यहाँ पर कि बड़ी इंडस्ट्री खोल दी है कि बस हो गया, निकलते शुरू रोज़गार शुरू हो जाएगा। आप सबको पता है कि वाइट कॉलर जॉब में सबसे इंपॉर्टेंट मध्य प्रदेश में एक चीज़ है, वह है ट्यूशन, कोचिंग और बहुत सारी चीज़ें हैं, जिससे कि जीवन निर्भर है बहुत सारे शिक्षकों का, उनके परिवारों का, उनके घरों का। और आप सब लोग अच्छे से जानते हैं इस बात को। तो मेरी बात को ब्रॉड लेवल पे सोचिए। मैं एमपी की इकोनॉमी की बात ही कर रहा हूँ। मैं कितने लोगों का भला, सबसे बड़ी बात युवाओं को एक दिमाग में शांति प्राप्त होगी, जो अभी वो मानसिक रोगी होते जा रहे हैं, बार बार पीड़ित होते जा रहे हैं, उनको एक डर सताया जा रहा है क्या होगा क्या नहीं, वो ख़त्म होगा। दूसरे, इतने लाखों लोगों को रोज़गार मिलेगा। और इसके अलावा इनसे जुड़े हुए जो किताब पब्लिश करने वाले, किताब छापने वाले, अखबार वाले, दुनिया भर की चीज़ें, मार्कर वाले, बोर्ड वाले, सबका तो इनकम होगी ना भाई। मैं एक की कहाँ बात कर रहा हूँ, बस अगर मेरे को समझने के लिए अगर चाहते हो दिनेश चौहान को समझना तो उसके लिए एक थोड़ा सा दिमाग को बुद्धि चलाओ। किसान आदमी समझ जाएगा मेरी बात को, हाँ लौंडा बहुत सही बात कह रहा है, बहुत अच्छी बात रख रहा है। लेकिन इस चीज़ को अभी क्या है, कुछ लोग कुंठित मानसिकता के शिकार, इतने हीन बुद्धि, ठीक है, समझना चाहिए कि सर आप ऐसी इस समय बात कर रहे हैं कोरोना, अरे कोरोना काल में अच्छी तो बात कर रहा हूँ कि कोरोना कोरोना लेके बैठे रहोगे क्या, कि देश को भी चलाना, राज्य को भी तो चलाना है। जब 20 लाख करोड़ की इतनी सारी चीज़ें मिली हैं, क्यों चीज़ मिली है कि एमएसएमई को बढ़ाया जाए। एमएसएमई में कौन आता है, कोचिंग संस्थान भी तो एमएसएमई आते हैं। मेरी बात को थोड़ा ब्रॉड, मैं तो सरकार के साथ ही सरकार का सहायता के लिए बात कर रहा हूँ। सरकार को कह रहा हूँ कि आप वैकेंसी अनाउंसमेंट करिए, कैलेंडर जारी करिए, बच्चे पढ़ना शुरू करें, कोचिंग शुरू शुरुआत करवाइए। अभी कम से ऑनलाइन कोचिंग चलेंगे और जैसे ही लॉकडाउन पूरी तरह से खुलेगा तो सोशल डिस्टेंसिंग के साथ ऑफलाइन क्लासेस शुरू होंगी बच्चों की, बच्चे पढ़ाई करेंगे। कितनी सारी चीज़ें, कितनी सारी दुविधाओं का जड़ एक चीज़ से आपके एक आदेश से आ सकता है। लेकिन नहीं, आप क्या है, हम युवाओं में ही इसके बारे में क्या मतभेद है। मैं कुछ कमेंट देखता हूँ, कुछ ऐसे बेसहूर को कमेंट आ जाते हैं, अरे जिनकी नालायकों तुम्हारे हित में कोई अगर कह रहा है तो तुम थोड़ा दिमाग को बढ़ाओ, अपने दिमाग को खोलो। मेरे को भयंकर गुस्सा आ जाता है इसी बात को लेकर के कि खाक के तुम लोग ग्रेजुएट हो। सच कहा गया है कि तुम लोग बस अपनी जो कॉलेज यूनिवर्सिटी से निकल आए हो बेरोजगारी का थप्पा लगा करके, तो ऐसा लग रहा है कि आजकल कॉलेज इंडस्ट्री, कॉलेज और जो यूनिवर्सिटी हो गई हैं वो बेरोजगारों की फैक्ट्री हो गई है और कुछ नहीं उससे ज़्यादा, क्योंकि आपकी मानसिकता तो कुंठित कर दी गई है, बिल्कुल बंद कर दिया गया ताकि बिल्कुल ना सोचो।
अरे सोचो, इसके पीछे बहुत बड़ा लिक लॉजिक है। अगर मैं भर्ती की मांग कर रहा हूँ, मैं नोटिफिकेशन की मांग कर रहा हूँ, तो कितने लाखों करोड़ों परिवारों की इसमें इनकम छुपी हुई है, लाखों करोड़ों परिवार इसमें रोजगार छुपा हुआ भाई, ये क्यों नहीं सोचते हो आप? आप सब जो युवाओं हैं, सब युवाओं के जो मानसिक स्थिति जो खराब हो रही है, वो मानसिक स्थिति भी एक अचानक से एक अचानक एक जैसे वैकेंसी का नोटिफिकेशन सुनेंगे आपके अंदर एक संचार करेगा पढ़ाई करने का मुद्दा। तो ये सब चीज़ें मैं कह रहा हूँ, कौन से चेक कह रहा हूँ पहाड़ तोड़ने को। और आप सबसे कह रहा हूँ घर में बैठ करके अगर एक ट्वीट करने को कह रहा हूँ तब भी लगता है कि बस नानी मर गई, ठीक। अरे ट्वीट करना बहुत आसान होता है, नहीं हो, नहीं अगर सीखते हो तो बताता हूँ कैसे करते हैं। ये है ट्विटर, डाउनलोड करने के बाद इसको आप बना लीजिए, जो भी आपको बनाना है, जो भी आपको लगता है आप लॉगिन कर लीजिए। ये मेरे को बहुत सारे मैसेज आते रहते हैं दुनिया भर से, ठीक है। अब आपका ये ट्विटर बन गया। ट्विटर बनने के बाद करना क्या है आपको, जैसे आप इधर देख रहे हैं ये क्या है, ये आपकी प्रोफाइल है। यहाँ पर कोई भी ट्वीट, नया ट्वीट लिखना चाहते हैं इससे लिखिएगा। ये जो है कुछ नहीं करना, आप इसमें जैसे क्लिक किए, देखो ये आ गया what happening. कुछ नहीं करना, हमने क्या करना, हैश और स्मॉल लेटर में डालना है M P P O police, इतना डालते ही इधर आ जाएगा, इसको क्या कर देना है, ब्लू में आ जाएगा, कोई दिक्कत। अब यहाँ पर आप लिख दीजिए मामा जी क्यों नाराज हो, वैकेंसी दीजिए, पिछले तीन साल से इंतज़ार में हैं। अब इसको आप चाहें तो उसमें भी लिख सकते हैं, आप अपने कीपैड से टाइप करके, मैं बोल के लिख दिया। अब, अब मामा जी को कैसे जाएगा, ओके, अब क्या करना है, स्पेस देना है। मामा जी को सर्च करने के लिए एट द रेट करना है। एट द रेट करते ही आप यहाँ पर डालिए ऑफिस ऑफ एस एस सी, जैसे करेंगे देखिए शिवराज सिंह चौहान जी आ गए, आपने उनको कर दिया। दूसरे हमारे गृह मंत्री साहब हैं नरोत्तम जी, तो कुछ नहीं करना, एट द रेट क्या करना, डॉक्टर नरोत्तम, देखिए करते ही आगे नरोत्तम मिश्रा जी आ गए, ये कर दिए। कुछ आप दैनिक भास्कर के एक हमारे गिरीश जी हैं, उनको कर दीजिए at the rate G I R double E, तो डालते ही आ गए गिरीश उपाध्याय जी, इनको कर दिए। इसके बाद हमने कर दिया at the rate CHAUHAN ACADEMY कर दीजिए, सी एच ए यू वो भी डाल सकते हैं आप। हमने कर दिया एट द रेट कर दिया किसको, मान लीजिए एग्जाम्पल के लिए आज तक वालों को डाल दीजिए चाहो तो, एट द रेट लिख के आज तक कर दीजिए, लेकिन स्पेस दे करके एट द रेट आज तक कर दीजिए, एग्जाम्पल के हमने कर दिया, ठीक है।
और ये जो ऑप्शन है हमारा, देख रहे हैं आप लोग यहाँ पर ट्वीट का, ये आज तक आ गया। अब ये ट्वीट का ऑप्शन है ये, अब बस इतना लिख दिया, ये देख लिया कि ये पूरा ब्लू है, स्पेलिंग सही है नहीं है, एम हैश टैग, इसे हैश टैग कहते हैं, MP Police Bharti, मामा जी को नाराज हो, वैकेंसी दीजिए, पिछले तीन साल से इंतजार में है। और ना मामा जी को हो गया, ये गृह मंत्री जी को हो गया, ये दैनिक भास्कर के पत्रकार जी को हो गया, आज तक का हो गया। ओके, कुछ नहीं करना अब, अब इसको इस बटन को अब दबा देना है। ये देखो जी ट्वीट हो गया। अब आपको चेक करना है ट्वीट, तो अपने इसमें प्रोफाइल में जाइए और यहाँ पर जाइए, देखिए ये देखिए मामा जी क्यों नाराज हो, वैकेंसी दीजिए, पिछले तीन साल से इंतजार है। अब आपको क्या करना है, मान लो किसी को रीट्वीट करना है, तो ये ऑप्शन है रीट्वीट का। इसमें जैसे आप ओके करेंगे तो देखिए रीट्वीट आ गया, तो डायरेक्ट रिट्वीट कर सकते हैं कि रिट्वीट विद कमेंट कर सकते हैं, कुछ और लिखना चाहते हैं तो कर सकते हैं, नहीं लिखना चाहते तो कोई बात नहीं, आप सीधे इसको दबाइए। मैंने इसको दबा दिया, ये देखिए रिट्वीट हो गया, मतलब सेम मैसेज दो बार हो गया, देख लीजिए। किसी और ने भी मेरा मैसेज कर दिया, देखो तीन लोग तीन कुछ और कर दिए। किसी के मैसेज को लाइक करना है तो यहाँ पर आपने उसको कर दिया, लाइक कर दिए, लाइक हो गया। किसी को मैसेज करना है उसके रिप्लाई करना यहाँ कर दिए। अपने इसको शेयर करना है यहाँ से शेयर कर दीजिए। इतनी आसान चीज़ें हैं आपको चलाने के लिए, ठीक है। लेकिन आप लोग उस चीज़ को नहीं समझ रहे हैं कि हमारे लिए कितना ज़रूरी है ये सब चीज़ें करना। जब तक हम इनको नहीं करेंगे तब तक कैसे आगे बढ़ेंगे, और इतनी छोटी-छोटी चीज़ें भी नहीं कर पाएंगे तो बहुत मतलब फिर तो कुछ नहीं कहा जा सकता। तो सिर्फ घर में बैठ करके अपने लिए करिए, बस उसमें हैश टैग MP Police Bharti डालिए और चीज़ चलती रहेंगी आपकी, ठीक है। चलिए अपना सभी लोग ध्यान रखिए, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत, बाय।